बड़ों को प्रणाम, बच्चों को प्यार, आप सबको नमस्कार। जय हिंद साथियों, मैं आर के नायक आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं भारतीय राजव्यवस्था की इस polity सीरीज में। आज साथियों हम polity के अंदर कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे जो कि साथियों कैबिनेट मिशन 1946 इससे संबंधित होगी और भारतीय संविधान से संबंधित। साथियों अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आज का हमारा ये जो वीडियो है काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा, क्योंकि साथियों भारतीय संविधान से संबंधित आप किसी भी एग्जाम की अगर तैयारी कर रहे हैं और अगर आपके सिलेबस में भारतीय संविधान है तो आपको ये जितना भी स्टडी मटेरियल दिखाया जा रहा है इस सब का पीडीएफ मिल जाएगा और पीडीएफ मिलने के बाद में आप इसको रिवीजन ज़रूर कर लीजिए ताकि साथियों आपका एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन गलत ना हो। अब साथियों आपके दिमाग में एक चीज़ आ रही होगी कि ये जो स्टडी मटेरियल है इसको तैयार कौन कौन सी पुस्तक से या किस चीज़ से किया गया। तो यहाँ पर आप जितनी भी पुस्तकें देख पा रहे हो इनमें से जितनी भी मार्केट की सबसे भरोसेमंद गाइड है NCERT कक्षा छः से लेकर बारह और बाकी एडवांस पुस्तक, इनका रिव्यू भी हमारे चैनल पर किया गया, प्लेलिस्ट को जाकर जरूर देख लें। अब साथियों हम शुरू करते हैं भारतीय संविधान से संबंधित जो आज हम जानकारी लेने वाले हैं वो है कैबिनेट मिशन 1946 इससे संबंधित। अब साथियों कैबिनेट मिशन 1946 से संबंधित आपसे एग्जाम में किस टाइप से क्वेश्चन पूछा जा सकता है या कैबिनेट मिशन के बारे में आपको कितनी जानकारी होनी चाहिए एग्जाम की दृष्टि से, वो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा यहाँ पर, ताकि आपका अगर कैबिनेट मिशन 1946 से संबंधित एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए, चाहे वो वन डे एग्जाम हो या कोई भी एग्जाम हो, उसमें अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपका कम से कम गलत नहीं होना चाहिए। सबसे पहले साथियों फरवरी 1946 में क्या होता है, ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन थे उस समय 1946 में, ये थे आपके क्लीमेंट एटली। इन्होंने क्या किया साथियों, भारत में राजनीतिक गतिविधियों को दूर करने के लिए जो भी परेशानियां उस समय चल रही थी भारत में, गतिरोध जो चल रहे थे, उन सभी गतिरोध को बंद करने के लिए या दूर करने के लिए क्या किया साथियों, तीन सदस्यीय विशिष्ट मंडल भेजने की घोषणा की। और उसमें क्या है साथियों, ब्रिटिश कैबिनेट ने तीन सदस्य कौन थे साथियों आपके, लॉर्ड पेथिक लॉरेंस थे एक इसमें शामिल, जो कि भारत में उस समय भारत सचिव थे ब्रिटेन सरकार के अंतर्गत, और सर स्टेफोर्ड क्रिप्स जो कि साथियों व्यापार बोर्ड के अध्यक्ष थे, और उनके साथ में साथियों एक और थे, वो थे आपके ए वी अलेक्जेंडर। तो यहाँ पर साथियों इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी है कि एडमिरल्टी के जो प्रथम लॉर्ड या नौसेना मंत्री यही थे, और इन्होंने क्या किया साथियों, इस मिशन ने जो कैबिनेट मिशन था, इन्होंने क्या किया साथियों, विशेष अधिकार इनको दिए गए थे। और इसका कार्य क्या था साथियों, भारतीयों को शांतिपूर्ण जो सत्ता है उस सत्ता का स्थानांतरण करने के लिए क्या किया जाए साथियों, कुछ महत्वपूर्ण उपाय एवं संभावनाओं की पहचान करना था, तो उसी पहचान करने के लिए यहाँ पर ये लोग आए थे। कैबिनेट मिशन मार्च 1946 से लेकर के साथियों मई 1946 तक भारत में रहा। अब साथियों ये कैबिनेट मिशन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी हो सकता है आपको इससे संबंधित पूछ लें कि जब कैबिनेट मिशन आया था उसमें ब्रिटेन में प्रधानमंत्री कौन थे और इससे संबंधित कुछ भी पूछा जा सकता है जो आपके सिलेबस में है। अंतरिम सरकार का गठन 1942, ये साथियों आपके लिए क्या महत्वपूर्ण जानकारी और है एग्जाम की दृष्टि से, तो ये है साथियों आपका 24 अगस्त 1946 में अंतरिम सरकार के गठन की घोषणा हुई और इसमें जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में क्या होता है साथियों, यहाँ पर 11 सहयोगियों के साथ में 2 सितंबर 1946 को सरकार का गठन कर लिया जाता है। और उसके बाद मुस्लिम लीग अंतरिम सरकार में शामिल नहीं हुई थी। ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी, क्योंकि मुस्लिम लीग उस समय क्या कर रही थी, अपनी अलग ही रोटी पका रही थी, यानी इनको पाकिस्तान नाम का एक अलग से देश चाहिए था। क्योंकि साथियों 1946 में तो भारत अखंड भारत था, जिसमें पाकिस्तान भी नहीं था, मतलब अलग से नहीं था, शामिल था भारत के अंदर ही। और उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे मुस्लिम लीग अंतरिम सरकार में शामिल नहीं हुई, इसका कारण मैंने आपको बता दिया। लेकिन इसके बाद भी हमारे जो संविधान सभा के लोग थे, सदस्य थे, उन्होंने क्या किया, उनके स्वागत के लिए चारों दरवाजे खुले रखे कि भाई आप कभी भी आ सकते हो, अपने देश की मांग रखो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको संविधान सभा में शामिल होना चाहिए। आखिरकार साथियों 26 अक्टूबर 1946 को सरकार का पुनर्गठन होने पर मुस्लिम लीग के पांच प्रतिनिधियों ने क्या है, शपथ ले ली और कांग्रेस ने लीग के सदस्यों को शामिल करने हेतु अपने तीन सदस्य, जिसमें सैयद अली और उसके बाद में साथियों सैयद अली जहीर है और शरद चंद्र बोस है और सर शफात अहमद खां, इनसे क्या है, इस्तीफा दिलवाया। अब साथियों यहाँ पर क्या हुआ, तीन लोगों को इस्तीफा देना पड़ा, किन की वजह से, जो दूसरे इनके मुस्लिम लीग के पांच सदस्य शामिल करने के कारण इन तीनों ने क्या किया, इस्तीफा दिया। तो ये साथियों काफी महत्वपूर्ण जानकारी। अब साथियों आप देखेंगे कि ये जितने भी अली है और ये बोस भी है और यहाँ पर अहमद खान है, इनसे ही क्यों दिलवा दिया गया इस्तीफा, क्योंकि साथियों आपको पता है कि उस समय आपको पता होना चाहिए कि अगर हमें पाकिस्तान के लोगों के विचार, जो कि उस समय पाकिस्तानी नहीं थे, भारतीय थे, उनकी विचारधारा बाद में चेंज हो गई, आज कुछ अलग है, वो बातें अलग है, करंट अफेयर में कभी हम चर्चा करेंगे। लेकिन साथियों उनको शामिल करने के लिए इन तीन लोगों ने अपना इस्तीफा दिया या फिर इनसे दिलवाया गया। उसके बाद में साथियों अंतरिम सरकार में सम्मिलित होने के बावजूद भी मुस्लिम लीग ने संविधान सभा में शामिल होने से मना कर दिया। अब साथियों यहाँ पर आप देखेंगे कि जो कुत्ते की पूंछ है उसको चाहे आप कितना भी सीधा कर लो वो सीधा नहीं होना है। तो वही बात थी, पाकिस्तान की मांग उनके जो चल रही थी विचार उस समय भी चल रही थी और आज भी साथियों उनको सुख का चैन नहीं मिलता है। कभी बोलते हैं कश्मीर हमारा है, कभी कुछ बोलेंगे, कभी कुछ बोलेंगे। तो मतलब इस तरह के विचारधारा जो लोगों में उस समय थी आज भी वहीं पे है उनकी विचारधारा, तो वो आप समझ सकते हो। अब साथियों आज हम जो जानकारी इसमें आगे बढ़ाते हैं वो आपके लिए है मुस्लिम लीग की अनुपस्थिति में ही, यानी उनके एब्सेंट होने के बावजूद भी क्या किया जाता है। यहाँ पर 9 दिसंबर 1946 को डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा की अध्यक्षता में संविधान सभा का गठन किया गया। अब साथियों आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, संविधान सभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा और ये प्रथम अस्थायी अध्यक्ष थे, क्योंकि परमानेंट अध्यक्ष ये नहीं बने, आगे आपको जानकारी देंगे। लेकिन ये उस समय संविधान सभा में जितने भी उपस्थित सदस्य थे उनमें सबसे ज़्यादा सीनियर या फिर बुजुर्ग थे, इसलिए इन्होंने क्या किया, इनको अध्यक्ष बना दिया, अस्थायी अध्यक्ष। और कब की बात है, 9 दिसंबर 1946 की। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने 11 दिसंबर 1946 को, यानी ठीक दो दिन बाद, औपचारिक रूप से संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष के रूप में कार्यभार संभाला। अब यानी आपसे पूछे कि प्रथम स्थायी अध्यक्ष कौन थे, तब तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कब बने थे, 11 दिसंबर 1946 को। और अस्थायी पूछे कब बने थे, तो इससे दो दिन पहले 9 दिसंबर 1946 को कौन बने थे, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। ये साथियों आपको पता होना चाहिए क्योंकि एग्जाम की दृष्टि से आपके लिए काफी महत्वपूर्ण जानकारी है। तो उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे मुस्लिम लीग ने संविधान सभा का विरोध करने के साथ साथ पाकिस्तान की मांग को और अधिक मजबूती से रखा। यानी इन्होंने क्या किया, संविधान सभा का विरोध किया। विरोध करने के बाद बोले कि हमें तो अपना अलग से पाकिस्तान चाहिए, हम भारत के साथ नहीं रहेंगे भाई, हमें तो अपना क्या करना है, अलग ही एक देश बनाना है। तो ये साथियों इनसे संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी थी।
उसके बाद आप देखेंगे साथियों तो इस राजनीतिक गतिरोध को दूर करने हेतु एटली ने 20 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को घोषणा में कहा, जो उन्नीस सौ सैंतालीस में घोषणा की थी, उस घोषणा में उन्होंने कहा कि इस राजनीतिक अनिश्चितता को देखते हुए जून 1948 तक राजसत्ता भारत के जिम्मेदार लोगों को सौंप दी जाएगी। संविधान सभा का गठन दोस्तों आप यहाँ पर देख लिया, सदस्य कितने थे वो आपको मैं यहाँ पर बता देता हूँ। 9 दिसंबर 1946 को टोटल तीन सौ नवासी सदस्य थे, जिसमें साथियों दो सौ बानवे सदस्य कौन थे, ब्रिटिश प्रांतों से थे, और 93 सदस्य थे साथियों आपके देसी रियासतों से। उसके बाद साथियों आप यहाँ पर देखेंगे ये जो आ, कमिश्नर प्रांत थे उनसे भी चार सदस्य थे, यानी कुल मिलाकर तीन सौ नवासी सदस्य थे संविधान सभा में या संविधान को बनाने में। तो अंतरिम सरकार में शामिल सदस्य और उनको जो विभाग दिया गया था उनके बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी ले लेते हैं। सबसे पहले साथियों कांग्रेस के मंत्री जो बने थे और उनको कौन सा विभाग दिया गया था, और मुस्लिम लीग के कौन से सदस्य पांच थे और उनको मंत्री जब बनाया गया तो उनको कौन सा विभाग दिया, वो जानकारी हम ले लेते हैं। सबसे पहले साथियों आपके यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू को साथियों यहाँ पर कार्यकारी जो परिषद है उसके उपाध्यक्ष बनाए गए और राष्ट्रमंडल तथा विदेशी मामले थे वो इन्हीं के अंदर थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को खाद्य एवं कृषि मंत्री बना दिया जाता है। सरदार वल्लभ भाई पटेल को गृह मंत्री या फिर यहाँ पर आप देखेंगे तो गृह मंत्री के साथ साथ सूचना एवं प्रसारण मंत्री बना दिया जाता है। सरदार बलदेव सिंह रक्षा मंत्री थे साथियों उस समय। सी राजगोपालाचारी शिक्षा मंत्री थे और आपके यहाँ पर आसफ अली रेलवे मंत्री थे। जॉन मथई उद्योग और नागरिक आपूर्ति, जगजीवन राम श्रम मंत्री थे साथियों। और उसके बाद में आपका सी एच बाबा ये साथियों बंदरगाह एवं खान मंत्री थे। थोड़ी सी नजर डाल लेते हैं साथियों मुस्लिम लीग के सदस्यों पर भी। तो यहाँ पर साथियों आपके यहाँ पर थे सबसे पहले जोगेंद्र नाथ मंडल जो कि विधि मंत्री थे। उसके बाद में साथियों यहाँ पर आप देखेंगे ये है आपके गजनफर अली खां स्वास्थ्य मंत्री थे। लियाकत अली खां वित्त मंत्री थे साथियों। आई आई ये आपके चुंदरीगर ये वाणिज्य मंत्री थे और अब्दुल रब निस्तार ये संचार मंत्री थे। ये साथियों आपके लिए एग्जाम की दृष्टि से एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी थी। आशा करता हूँ साथियों जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी अच्छी लगती है साथियों आप इनका पीडीएफ डाउनलोड करके रिवीजन भी करते रहिए और वीडियो पसंद आता है तो साथियों अपने दूसरे भाई बहनों तक शेयर कीजिए और अपने विचारों को कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।